यह विला है जो उसके सामने की रोड है अठारा मेटाए की रोड है प्लॉट एरिया बाइस सु पचासे स्कॉार फिट है बिल्डप एरिया बातिस स्कॉार फिट है अब हम लोग अंदर चलते हैं यह कार पार्किंग है 11.17 की कार पार्किंग रहेगी यह लॉन है 20.15 का लॉन है आप ए ग्लास रहेगा मेन एंट्री डोर यह रहेगा यह लिविंग एरिया है 20.14 का है यह पूरा उपर ग्लास रहेगा यह लिविंग एरिया है यह लिविंग एरिया का जो इस्पेस है 25.15 का है यह सामने डो बैडरूम है यह OTS इस्पेस है यह काफी बड़ा है यह किचन है 11.10 का किचन रहेगा पुरा मॉड़लर यह बैडरूम है रेकी बैडरूम है इस बैडरूम का साइज रहेगा 14 बाए 12 का अब बगल वाले बैडरूम का स्पेस रहेगा 16 बाए 12 का यह सेपरेट वस्रूम है और इसको कॉमन भी यूज़ कर सकते हैं बैक में गार्डेन है प्रॉप पार्क है बैक से जो विला है टू साइड उपन है बाहर से कुछ बैक साइड से कुछ भी यू ऐसा रहेगा अब हम लोग उपर चलते हैं एक बैडरूम यह रहेगा यह पुरा वस्रूम रहेगा और ड्रेसिंग गेरिया रहेगा इसी में और यह विंडोव और एक बैडरूम यह है बैक में बलकनी अटैच रहेगी और साम पुरा गार्डन का वीव आएगा जो यह विला है चारो सेट से काफी खुला खुला है यह पुरा गलास रहेगा और यह लॉन रहेगा इतना और मैं इस वीडियो का मैप दे दूगा और पिच्चर भी और यह टैरिस रहेगा जो उपर जाने के लिए सामने का इसा रहेगा काफी घरा भर अभी वह यह ब्राम्दा है झाल झाल झाल